आज में आप लोग किशा शेयर करने वाली हूँ क्रिस्पी पिन हुईल बाइट रिस्पी बनाना अगर आपको समोसे कचुरे अच्छे लगते हैं तो आप इस रिस्पी को एक पर ट्राइ किजे हमें उम्मीद है आपको ये बेहत पसंद आएंगे तो सबसे पहले एक चाट्मी बनाएंगे इसके लिए mixing बाउन में डाल देंगे धनिया पत्ता इसके साथ हम डालेंगे green chili 3 यहाँ पर हम green chili डाल देंगे इसके साथ 4-5 lesson की कलिया डालना है और उसके साथ add करना है lemon juice तो यहाँ पर आधा lemon juice हमें add करना है तो ऐसे हम इस तरीके से निचोर के डाल देंगे और फिर इस तरीके से अच्छे से निचोर लिया है मैने अब यहाँ पर हम आड करेंगे 1 1 तिस्पुन नमक, 1 तिस्पुन चाट मसाला और फिर इसमें हम डाल देंगे पानी, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और यहाँ पर इसकी हमें पेस्ट बना के चटनी हमने बना ली है अब हम डो बनाएंगे, तो यहाँ पर बने एक कप मैदा ली है और यहाँ पर हमने टू टिस्पून जैसा घी आट की है हाप 3 स्पून सॉल डालेंगे और अच्छे से मीक्स करेंगे इसमें जो कपकी बाइट बनेंगे ना बहुत ज़्यदा क्रिस्पी बनेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हलका गुन-गुना ऐसा गरम पानी डालेंगे इसके एक सब्ट हम डो बना लेंगे घी की जगा आप ओल का इस्तिमाल कर सकते हैं अच्छे से हमने डो को गुल ली है अब हम इसे रिस्ट करने के लिए साइड में रखेंगे तब तक हम स्टाफिंग बनाएंगे तो यहाँ पर मैंने उबले हुए मोटोर को अच्छे से मैश कर ली है अब यहाँ पर थ्री मैंने फिर यहां पे हम डाल देंगे half cup पनीर, अगर आपके पास पनीर है तो ग्रेट करके half cup पनीर आप यहां पे आट करें बनने आप discuss कर सकते हैं और फिर यहां पर हम डाल देंगे 2 तिस्पून धनिया पत्ता, इसके साथ कुछ मसाला, तो यहां पर मैंने ग्रीन चिली बारिक काट ली है, साथ में, 2 तिस्पून, और उसके साथ एड़ करेंगे 1 तिस्पून नमक, 1 तिस्पून हम ढाल देंगे, ब्लाक पेपर, half teaspoon chili flakes add करेंगे और इसकी साथ add करेंगे 1 teaspoon चाट मसाला, अच्छे से mix करेंगे, अपने मंद पसंद कोई भी vegetables अगर आपको इसमें add करना है तो वो आप कर सकते हैं, तो अच्छे से हमने mix कर ली है, और ये हमारी जवत 10 ट्राफिंग बन के रेडी है, जो मटर है उसे हमने हलका सा हुआ लिया था, और उसकी पास उसे हमने अच्छे से mash कर ली है, और जो dough है आप देख सकते हैं, अच्छे से हमने गुंद के रखा था, वो rest हो चुकी है, तो इसे मैं और एक पर अच्छे से गुंद लीती हूँ, ताकि ये बहुत ज़्यादा crispy बनेंगे, तो अच्छे से गुंदने की बाद ये जो dough है ना, इसे हमें दो हिस्सों में काट करना है, ताकि इसे हम आसान इसे बेल पाए, और इसे बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं बेलना है, तो बस यहाँ पर सबसे पहले हम ऐसे काट लगा लेंगे, ये जो बाइट बनेंगे ना बना सकते हैं, तो बस इसे हमें बेल लेना है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं बेलना है, जैसे रोटी बनाती है उससे थोड़ा सा मोटी लिया रखके इसे हमें बेल लेना है, बेलने के बाद पिर यहाँ पर मैंने isze काट कर ली है, एक प्लेस रखके ताकि यह बिल्कुल शेप में आए और इसे आपको आसानी से रोल बनावाए तो बस इस तरीके से जो स्ट्राफिंग है आपको ऐसे इसे अच्छे से डालना है आप चाहे तो जो चट्नी है ना हरा चट्नी हमने बनाई है वो भी इसमें थोड़ा साब डाल सकते है या टोमेटो केचप भी आप आप देख सकते हैं ताकि इसमें बिल्कुल भी खाली ना रहे रोल जो है वो अच्छे से हो तो आप इस तरीके से रोल कर ले हाते उसे हलका सा इस तरीके से दबा दे ताकि रोल आपकी खोले नहीं इस तरीके से और उसकी बाद इसकी हम काट लगाएंगे तो नाइप जैसे इस तरीके से आपको काट लगाना हो जाएगी तो हातों में लेके इसे हलका सा इस तरीके से आपको इस तरीके से हलका सा दोनों साइड लेके हलका सा प्रेस करना है ताकि जो स्ट्राफिंग है वो बहां नहीं निकले तो कुछ इस तरीके से आपको हातों से इस तरीके से स्ट्राफिंग इसके अंदर फिल हो चुकी है तो बस सारी हमने कुछ इस तरीके से बना ली है आप देख सकते है अच्छे से बहुत सारा बनके रेडी है अब हम एक बैटर बनाएंगे तो इसके लिए यहाँ पर हम लेंगे 3 टीस्पून मैदा और इसमें डालेंगे हर्प टी नहीं करेंगे और नहीं बहुत जादा गाड़ी करेंगे तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डाले एक बार में जादा पानी ना डाले इसमें क्या होगा अपके बैटर जो है ना वो पतली हो सकते हैं तो यहाँ पर इसकी जो कैंटिंडी वह आप देख सकते हैं कुछ इस तर कर लेंगे विल को हमने बहुत अच्छे से गrent कर ली है और म highly 有 सर फ्राइय करना है मीडियं फ्राइय करना है अन्दर ्पिल्कुल जुढ हो जाएगा और ंदर फ्राइय ओजाएगा और ये क्रिस्पी बनंग तो इस तरह के से उलट पलट के आपको फ्राई करना है, जैसे ही आपको इसे एक साइट फ्राई हो जाएगी, आपको इसे पलटना है, दुसरी साइट को भी फ्राई करना है, इसी तरीके से हर एक साइट पलटते हुए इसे गोल्डेन आने तक फ्राई करना है, तो बस अब देख सकते हैं कितन इसमें क्या होगा उतना क्रिस्पी नहीं बन बाएगा तो इसी तरीके से आपको देख सकते हैं पलाटना रहना है एक साइट से लेके दूसरी साइट और एक बारी में आप बहुत जादा फ्राइ कर सकते हैं तो यह देखे इसके कलर बढ़िया आ चुकी है बस इसे हम निकाल सेम पॉसस में जितना भी है भूहम ऐसे ही फ्राइ कर लेंगे अगर आपको ज्यादा तीखा पसंद है तो हारी चटनी बनाए बरना आप इस टॉमिटो स्टॉस के साथ ही इसे इसे इंजाई कर सकते हैं तो बस आज की रिस्पी अपने घर में जरूर प्राइब करें और इस